अब गूड मॉर्णिंग डियर इस्टुडेंट्स वेलकमें प्रग्या अगडमी आनलाइन क्लासेस पीवेस लास में मैंने आपको बताया था टक्सो नामी टक्सो नामी क्लासिपिकेशन आइडेंटिफिकेशन नामिन क्लेचर नामिन क्लेचर बायो नामिन क्लेचर ट्राय न अरेंजमेंट यह स्चीक्वेंश आफ एसेंडिंग और डिसेंडिंग आफ दिसेंडिंग के टेगरीज इन्हें क्लासिफिकेशन काल्ड हारेर की दो क्या है अरेंजमेंट ये स्टेकेंस आफ एसेंडिंग और डिशेंडिंग एसेंडिंग डिसेंडिंग जो अरेंजमेंट है देट इसकाल्ड हारेर की उसको हारेर की कहा जाता है अब आतीज जितने भी यह एंसक सिटार्ट में तो सब्सक्राइब ID करने को होते हैं मैंनि स्टेप से इंधे और और कटेगरी कर और तर रिप्रेजेंट रेंकार क्येते से अिपरेंक ळाग्री को आपक्सोनमिक लासिपिकेशन दिश्स अंपोन अंप अंप लासिपिकेशन अंप अंप लासिपिकेशन कि उसमें कई स्टेप्स होते हैं एक स्टेप्स नहीं होता है मैंनी स्टेप्स है लुहाँ पर क्या है नॉट वन इन इनक्लास सेक्षिन अगर मैंनी स्टेप्स एश इस स्टेप्स ही स्ते ही सिद र tutte प्रसेंग्षे सिर रिप्सबद्स रिप्रिएज हैं मैंमी मैं और बिच्टरe केथ्ट है रिजी ट्रफ ज्रिओ को tahu प्र५टतवर इन Dew्ण मैंच सिर ट्रफ खिटेगरे केथ्स Hero है अगर्यमिरीुट or units, arrangement of, ascending, ascending, or descending, descending, sequential arrangement, sequential arrangement of, meant of, categories are, categories, or units, units, card hierarchy, in classifications occur many steps, not one, one, not one, many steps, so these steps represent, rank, or category, and ascending or descending, sequential arrangement of, categories, sequential arrangement, of, categories, card hierarchy of, taxonomy, hierarchy of, taxonomy classification, classification, and taxonomy of, the study of, INC, identification, nomenclature and classification, so this classification, the arrangement of, ascending or descending, it is called High Rail Key, High Rail Key, a fixed rank, it is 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 a fixed rank, called category are units, called category are units, and units, units, now units, it is a fixed rank, very large units, it is a fixed rank, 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 but you used are only seven units, in classification, in classification, उचस्तिद कार बाथ वने उनम्यून और sa जुझ को है साथर है एंफो देरी अईटी, उनि थे मैं उनिजरा ऑनकने, या chemistry उनीर है आपको सिर्फ कितनी केटेग्रीप पढ़ने हैं सेबन कोई कोजी केंगडम केंगडम फाइलम क्लास ओर्डर ओर्डर फैमिली जीनस और इस Сов tendency 1,2,3,4,5,6,7 देखे, कट हैं तो बहुत भुथ किंगडम केड़ुआ सबकिंगडम होता है क्लास में सुपर क्लास नीचे सब क्लास अर्डर में होता है सबर्डर, सबर्डर फैमिली में होता है स्परफैमिली और सब फैमिली और जीनस में तो इस तरह से एक फिर इस पुछीज में 3 हो जाते हैं इस पुर्पीज में 3 हो जाएंगे यह सब इस पुर्पीज वेरियर्टी और रेस तो इस तरह से कर हम टोटल देगे तो फिरी 20 और 21 होती है But Yous are only that 7s, आपको 7 पढ़ना है तो इसमें क्यों सिवेब सिभाएं, लार्जेस्ट केटेगरी बर क्लासिफिगेशन हैऊ, ये त्राक्षण। क्या कराती ही, के इंगरम्स लार्जेस्ट केटेगरी, इन त्राक्षण। मैं आग्रिम्स नोबी ऐसे, कि इस प्रेइब और इस मालस्ट पिड़री इस मालस्ट पिड़री इस पिसी पूसर चोटी इस पूसर होती है सबसे बड़ी आपकी खिंगर होती है लिएब आरंडमेंट को क्या करते हैं हारेइरकी के का अरंडमेंटनेильно अच के ये सफिह चाइब हम्हार बाता लान पार्डिय को सर्फिक्प अगला बात रिएज संटियं यह्स और फाल भार कि ये इस कर बाता है अब पार करती है तक्सॉन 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 क्या होता है तो तक्सॉन एनी रेंक अफ एनी रेंक अफ तक्सॉन में एनी रेंक अफ क्लासिपिकेशन यहां के अधर फिक्स रेंक है तक्सॉन क्या है तक्सॉन क्या है तक्सॉन क्या है एनी रेंक हो सकता है और फिर क्या रहता है तो टक्षॉन का मतलब होता है लिखेयर, the plant or animals, that classified in categories so plant or animal group, animal group classified in category मुझा छंटे i-ra*** उस एक रैंक में जो झान कोगा बटक्सान मंतलब जैसे अपने मालझडे किंग डव तो किंग डाइक रैंक किंगडम क्या होगा और और किंगडम मालझे इय्क वन एनिमेलियोट थे है और प्र्टक्शॉन होगता है। और संब प्लांटी यह आपी थेक्शॉन होगता है। हम इस टेरा से डिश्य। और तो class तो rank है और इस पर क्या है मेमेलिया यह पे चाहुगा टक्षान इस तरह से होता है टक्षां तो टक्षान का मतलब है उसमें चुबी organisms classified होगा तो तक्षॉन और और आपका केटेगरी यह दोनों बाते होगे यह केटेगरी इस है केटेगरी में फिक्स रैंक होगा और तक्षॉन का मतलब है नॉट फिक्स रैंक अच्छा फिर टक्षॉन के सिंगलर है तक्षॉन इस सिंगलर और टक्षा इस प्लूरल है सिंगलर और प्लूरल हो जाएगा फिर आप देखेंगे फिर आप देखेंगे तक्षॉन फार टक्षॉन फार एनिमल फार टक्षॉन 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 ये जैसे मैंने आपके लिए का किंगडम, किंगडम, फाइडम, क्लाश, ओर्डर, फ्रेंडि, जीनस, इस वसीच, ये सब क्या हैं केटेविए हैं, केटेव गिरिये हैं ये सिर्श, एक रेंट हो गया, ये एक रेंट हो गया ये एक फिक्स रेंट होती एक और लाएह निजगैजी asonryskan फाइलों, ये सब क्याचाम गता है तो एने मेरिया एक ट्रक्षान होगा, फाइलम कोड़ेटर एक ट्रक्षान होगा, क्लास मेरिया एक ट्रक्षान होगा, प्राइमेर्स एक ट्रक्षान होगा, प्राइमेर्स एक ट्रक्षान होगा, प्राइमेर्स एक ट्रक्षान होगा, प्राइमेर्स एक ट्रक्षान होगा, गेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगे मतलब उसका rank है fixed और उस पर जो organism है वो उसका जो भी उसका है जो उसका बनेगा वो किलाएगा टक्षान और similar form टक्षान है और उसका plural form टक्षा किलाएगा ठीक अच्छा आगया अब इन सब को एडिस डिफार्इंच अब आपको सभी क्रेगरीज की सबी यूनिक्स के फान के डिफिनेशन लेखी है अब बाद देखें आप कि अब मुष्क को एसेंडिंग या डिसंडि नहीं तो अब हम पढ़ गायां आइसेंडिंग कि अज़े आशेंडिंग कि आशेंडिंग मांवर से ascending sequence hierarchy ascending ascending या descending तो उसको कहते है hierarchy तो आदों ascending में जा रहे हैं पहला हमारे पास है species अभी आपको मैंने बताएगा species is the smallest unit of hierarchy it is a smallest unit smallest unit of taxonomy classification taxonomy or classification classification की सबसे छोटी unit किया है वो अपकी species है what is that species? तो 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 सेम टाइप ऑर्गनिस्म group of same type organs they can breed they can breed meaning they can sexual reproduce and produce same type organs तो group of group of group of same type same type same type morphologically same type morphological same type organism they can they can sexually they can sexually interbred interbred a fertilized interbred they can sexually interbred and produce produces same type organism same type springs same type organ of springs called species called species it is most popular definition most acceptable definition given by it is most acceptable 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 definition given by Maya given by Maya अब इकिस सब्से जादा जो acceptable definition है वो यही है कि two सेम टाइप आरजिजम उसमें मेल और फीमेल चाहर आएफ़्से मोनुसेस और डाजिजश इकन सेक्स्वड अउट इन्टाइब ईन्टाइब अड्न प्रोडूस सेम टाइप आरजिजम सेम टाइप आरजिजम मार्फलोजिय गयरी जय से हम रोग ये मार्फलोजी होती है, हमारी बाहर से जो पड़ते हैं, इसको कहते हैं मार्फलोजी. देक एंडिवेट अप इन्टरपेट और प्रडूसें ताइप आरगनेजम काल्ड इससीज्प अब इससीज्प उगए हैं, तो इस मालेश की में रहा है अब इस पसीज जैसे अब इसमें टू टैप की सपसीज होती है टू टैप की सपसीज होगे है एक होती है मोनोटैपिक मतलब क्या है नो सबस्पसीज और बाराइटी इसमें सबस्पसीज और बाराइटी नहीं है वो मोनोटैपिक है और दूसरी पॉलिटैपिक मतलब क्या है नोन सबस्पसीज और बाराइटी और रिसेस अब जैसे आपकर ही मन इसमें इना पॉलिटैपिक हुमन क्या है पॉलिटैक तूसरी पॉलिटैक है हम इसमें क्या बता है एक होमो सेपियंस और सेपियंस सर्फवसीर है सबस्पासिट है पैंथेरा में नहीं होता है तो पैंथेरा मोनोटैपिट ही तो पैंथेरा को इक्जाम्पेल लेकि देमें और आपका यह जोती है, वाली human होता है, homo sapiens politiapic है, इसके races कही है, अगर हम human races के नाम सुने हो, सब्सक्राइब आपने तो race समझे कही हैं जैसे australoid ये race, australoid, mangolood, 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 निगर निगरो लो यह हमारी रेसेस हैं तो ऐसा जहां पर स्पसीज और रेसेस बरेटी नो नो जाट आर गाल्ड पॉलिटेपी अब इक डिफिनेशन के कुछ एससें इस डिफिजन जो मैंने लिखा है इसके कुछ एससें केसें आपको मैंने बताया दा और इनो युद्वरे रहे हैं that are the same species बट देखिए आप सेक्षवल प्रेट होते हैं but not same species वह अशप्शन केस अभी देखिए मैं दिखा रहा हूँ असे असंदिल से असंद असंद्राइ इस असंद्राइ्स रहें इस पसी इस फसीड ओ इस काइन ब्रेड अब आप देखिए देखिए जैसे आपका है आपने सुना होगा मेल हॉर्स मेल हॉर्स हॉर्स का उतार केवेलस और फीमेल ढंकी यह उतार ऐसी नस दूनों डिफ्रेंट स्वसीच है इसका उतार केवेलस और इसका उतार एसीनस डिफ्रेंट स्वसीच स्वर्ट कें ब्रेड प्रडूस मेल हॉर्स है लेकिन यह कैसा होगा यह ब्रेड कर रहे है तो बने फटलाज़शन और हिन्नी फार्म करते हैं यह इस्ट्रेंट और हिन्न होता है यह बच्छे पायदा नहीं कर पाते हैं वट यह डिफ्रेंट इसमसील और यूंग कैन ब्रेट इसी तरह आपका अगर इसका इंवर्स कर दो फी मेल डंकी कर दो मेल डंकी और फीले हाफ कर दो तो बनता है मियूर खट्चा जिसको कहते हैं यह बिश्टे दो रहता है अब इसी प्रेंट इसमसीज हैं अगर मेल डंकी है तो मियूर बनेगा और मेल होत से तो हिन्नी बनता है अधूर जायतर जो घोरडी तो बने बॉलक भुलक हम होस कर लगई थै वह प्रेंग होते हैं और जो टाइगन और इसी का उल्टा है उल्टा कर दोगा लाइन और टाइगर ये करदू में और ये करदू फी में अब क्या हो जाएगा लाइगर ना लाइगर अब लाइगर वन गया और ये कर लाइगर अब जो वोता है ये दोनों फर्टिल होते हैं लेकिन इसा नहीं होता है मैंगो टू मैंगो ऐसा नहीं होता है लेकिन यहां पर आप देख रहे हैं कि यह सब केस हैं जो चारों मैंने बताए यह एसेपसिनल है जहां पर आपकी जो इस पिसीज के आपने डिफिनेशन की दाट केंट फैल्ड वो फैल्ड हो रही है अच्छा अब आता जीनिस अब बात करते हैं जीनस की है जीनस क्या है दीए जीनस में क्या होता ग्रूप आप वन और मोर देन वन इस पसीज कर जीनस मतलब एक जीनस में कई सबसीज होती है तो जीनस क्या होता सेक्ट इस मालश्ट यूनिट इस पसीज term given by genre or species term, coined by genre, genre सबसे छोटी आपकी इस पसीज उसके बाद आती है सबसे सबसे इस मारे इस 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 पसीज उनी जाती है इस में एक या एक से अधी के सबसीज होई लेकिंगे। तो जहां पर एक यह से इस पसीज रहते हैं उसको जीनस कहते हैं अब आप देखिए अब जीनस में भी मोनोटैपिक मोनोटैपिक जीनस और पॉलिटैपिक जीनस मोनोटैपिक का मतलब होता है सिंगल इसमे सिंगल इसम इसमे होता है पॉलिटैपिक में आपका होमो इजरल होमो जो है इना और क्या और रह तो आप ना इशमचीजश महनी on हम लोगों में हूमो जो जीनस है स्थमस्टी सैपियन्स श़ास हां यई घृता लाँ आ लडाकितन थिच सर्सिंगल श biss सो लेनम, मिलान जीना, यह आपका ब्रिंजल होता है, बैगन होता है, सोलेनम ट्यूगरोसम, यह आपका पोटेक्ट होता है, आलू, सोलेनम ट्रिंजल हुआ है, यह आपका मकषोль होता है, सब अलग अलगजस्पसी था, यह अलगजस सब्साइज है, यह आलो, यह बेकलि, है मकषो, जहाँ पन मोर्दन मौनस्पसीज होंगी वह जबागी पॉलिटेपिक पॉलिटेपिक गीनस हो जह रसेंगे, ये पॉलिटापी जीनस है वो मोनोटापी जीनस में होमोसेशन्स है और ये भी किसे दिया था जॉन्रे तो इस जीनस गिवन बार जॉन्रे ये भी जॉन्रे का है जीनस भी जॉन्रे ने दिया है और इस्पसीज भी जॉन्रे ने दिया है और फैमिली भी जॉन्रे ने दिया है तीनों मतलब लोवर जो तीन कड़ेगरीज हैं वो जॉनरे से है अगला प्राइब फैनली एक उस सिंपल डिपने साम उसी अधार को बन तीचे ले जाएगी जैसे जीनिस के था गुरूप आप इस पसीज और यह क्यों जाएगा गुरूप आप जीनिस गुरूप आप जीनिस कार्ड फैनली तो इस थार्ड इस्मान इस्टिनिट थार्ड इस्मान इस्टिनिट इस थार्ड इस्मान इस्टिनिट और गुरूप आप इट इस गुरूप group of one or more than or more than one genus, one of more than one genus, जाब तो एक एक से दिक जेनलरी को जाएंगे दिए, लिए जार आफ एक से दिए जार देंगे, जार फेमली, तो family के group of genus है, family group of genus होगे, अब आपको यहां पर किया इसमें भी जॉन रहें देजा है है मिली टॉर्म है कि जॉन रहे का यह है अब एक जांपकर फैमिली जैसे आपकी सोले में इस एक अब सोले में इस एक फैमिली है अब इस फैमिली में आपकी बहुत से जीनस है सोले नम है लाइको परसी कौन है सोले नम जीनस है लाइको परसी कौन है यह के लाता है टमाटर या पर टोमेटो वरता है और इसमें तो ब्रिंजल पोटेटो वरता है ब्रिंजल ब्रिंजर, पोटेटो, यह सब आते हैं, और इसमें टोमेटो आते हैं, कैपसिकम, चिली, कैपसिकम, चिली, इसी में आता है, तोबैको इसी में आता है, तोबैको निकोटिनो, तोबैको, तोबैको उसी में आता है, तो अब आप देखिए, कि यहाँ पर एड उसमें कई जीनस है, मैनी जीनस, तोबैको अगर अगर एनिमल में जाओ, तो जैसे, पनली क्या है, आपकी, पनली केनिडी, और केनिडी, तो आपका जैसे है, वूमिनिडी, वूमिनिडी में क्या है, निमन, और एंड एक्स, इस दुरों आते हैं, निमन और एक्स आता है, आपकी केनिडी, इसमें कौन वह जाओ, डॉल, और फॉक्स आते हैं, फेजिडी, इसमें सब वह जाओ, लाइन, टाइगर, उस सब आते हैं, तो अब आप देखिये, इस तरह से लेखिये, एक उसमें मैनी जीनस, जीनस, मैनी जीनस, that is called family, अगर आम ब्रेशिका की बात करें, मस्टर्ड आएगा, उसमें आपका कॉली फ्लापर आएगा, उसमें कबेज आएगा, उसमें आपकी मूली आती है, रफेनेस, तो वह सब क्या है, फेमिली है, तो ब्रेशिके सी, या उसमें की बहते हैं, अगि सौथे नमबर की पहुंच गएगा हो, या सेंटर पर, ब्रेशिका में भी लाज्ट या उसमाल कीं रफॉत है, और लाज़ की बहु या भूगा, उसमाल में ब्रेशिका की ता सब करें impacto, फैसमाल में भी पिर ता स्लंइट, और फिर लार्जिस्ट गेएगां ह insulted your future mam, वे सेवन की टाम चला है, फॉर्थ लार्जेस्ट भी है और फॉर्थ नंबर पर इसमाल भी है, फॉर्स्ट इसमाल आपकी स्पसीज है, क्या है, इस ग्रूप आफ, वन नमाल, जिसमें एक एक से जड़ा फैमियों हो वो जाता है, आड़र, क्यों जागा, आड़र, तो फैमली जहां पर ज्यादा होंगी, उसके ग्रूप अपर ऋपाज जागा, आड़र, जैसे आप पर आड़र है प्राइमेट्स, अब प्राइमेर्स आडल में कई फैमिली थे हैं, आपकी एक होमिनिडी फैमिली है, और होमोडी फैमिली है, इसमें मंकी आते हैं, एक होमोडी, होमिली, और एक है होमिली, इसमें आते हैं मंकी, और इसमें आते हैं मैं, हुमन, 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 अब आप दीखियें इस तरह से हो जाते हैं तो पुंगडी इसी तरह आपका मांद यह है अनाकाड़ी सी पोईल्स डिप्टेरा यह सब आर्डर होते हैं तो आर्डर यह आर्डर हैं प्रामेर्स एक आर्डर है फिर आर्डर इसको कुछ नहीं जाते हैं लीनियस में आर्डर टर्म कोईट बाई दीएस यह नहीं क्या कहते हैं फॉदर रडर आपका इसको नहीं जाते हैं इन्हों नहीं जाते हैं अगे आपका रहा है क्लास 5th इसमाल यह 3rd largest इस 5th इसमाल यह 3rd largest इस 5th इसमाल यह 3rd largest unit more than one class more than one orders जिसमें order रहेंगें अब जैसे फ्रेंट आपका एक्जांपल मेमेलिया क्लास, अब इसमें क्या है, मेमेलिया क्लास में 16 ओरर, इसमें से 1 ओर आपका प्राइमेट से, कारप्टेरा है, इसमें चंगादर विगराते हैं, बैट, रोडेंशिया, रैट वगराते हैं, वेल बगरा के लिए सिटेशिया लोगों मार्फ पर रेविट बगरा थे हैं इसमें कुछ नहीं किये हैं इस सूरंटर इसमें वो पार्श बगरा थे तो अब आप देखिए इस सिस्टीन आर्डर इसके यह आर्डर होता है मनें क्लास में मैनी आर्डर्स होने अब आता है फाइनल तो आर्डर ग्रूप क्लास हैंली ग्रूप आर्डर और क्लास टल भी लिनियास अब आपता अगला था है फाइनल अब आपके फाइनल यहाँ एप्यो ग्रूप प्वाफ क्लास कपाइब एट इज शिम उपिंड और सैगंड लार्जस्ट तो इस आघंज नमल पे आएगए कि और group of one or more than one more than one classes जहां पर एक येट से थी class आ जाएंगे that is called phylum तो यहां पर group of class group of class called phylum तो phylum क्या group of class है प्लांट के लिए इसको क्या करते हैं तो डिवीजन प्लांट में इसका डिवीजन टर्म लिया आता है और वैसे प्लांट टर्म किसका था कुई लिया और डिवीजन टर्म लिए इफलर इफलर का डिवीजन था एक लचा और अब जैसे अब मालेजिए फालम आए कॉड था नो फालम क्या है और इसमें कई क्लास हैं लेकिन मैं फ्लिवी में क्लास दिख दे रहा हूं इसमें क्लास हैं फाइस फाइस मनिफिस वाला क्लास एंप्लिवीन फ्रॉग वाला क्लास यह सब क्लास हैं फ्रॉग को गराप्ते हैं रेप्तिल इसमें इसमें को गराप्ते हैं इसमें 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 अब आपन लोग आप तो अब आप देखिए इसमें आपने humans तो अब आप देखिए अब आप देखिए इसमें क्यों हो गए many classes जो मैंने five देखिए और भी classes हैं उसे इसको super class बोलते हैं तो इस तरह से हो जाता है तो many तो यह division हो गया अब last होता है आपका king down last होता है king down king down it is largest unit highest unit it is largest highest unit highest unit of taxolamia तो इससे बड़ी एक और होती है जब आप पढ़ेंगे वो system तो उसमें रहता है लेकिन वो इससे इसी गुमाना जागा it is the highest unit largest unit of taxolamia taxolamia की सबसे बड़ी unit है जिसको मुद्ने king down और kingdom क्या है ग्रूप आप मैनी फाइलम्स it is group of फाइलम्स divisions फाइलम दिविजन के ग्रूप तो ही क्या कहलता है आपका order इस वही है kingdom तो kingdom क्या है group group of इसमें group of मैंने यह लग जाते हैं तो जैसे अब linear लीनियस ने दो kingdom बताया थी लीनियस साइंटिस्ते हैं लीनियस ने two kingdom सिर्फ दो kingdom मैंने बतायते है planty और रेनी मिलिया लेकिर आज जो चला है उसके साफ से आपके पास five kingdom है आज का जो है modern है उसमें five kingdom है that given by whittaker whittaker ने दिये five kingdom किते दिये five kingdom whittaker विटेकर ने five kingdom मताएं five kingdom क्लासिपिकेस है five kingdom है अब five kingdom में क्या क्या थे तो तूप्रिया रेकिते ही है मोनेरा है प्रोटिस्टा है पंजी है और प्रांटी ने दिया तो अब आप देख रहे हैं तो kingdom अलग चीज़ है तो सभी आपको मेने पूरे हार एरकल यूनिट्स बताएं यह था आपका पूरा complete हुआ हार एरकल यूनिट् अगले तर्ड में पढ़ेंगे हम लोग taxonomical add last question is chapter का होगा तो अगले तर्ड में पढ़ेंगे ठीक okay thank you तो यहां पर group आप चलता चला जाएगा बहुत simple है और ascending descending है टक्षान टक्षा बहुत कुछा जाता है category सब कुत्रा जाने करें taxa में क्या होता है any rank है और category में fixed rank है यह चीज़ा command में होने चीज़ है okay